हिंदू सिर्फ एक भगवान, एक ही खुदा में मानना चाहिए और एक ही खुदा की इबादत करना चाहिए। लेकिन आम हिंदू एक फिलॉसफी में मानता है जिसे कहते हैं पैंथिज्म। पैंथिज्म की मानी आम हिंदू समझता है सब कुछ खुदा है, पेड़ खुदा है, इंसान खुदा है, सूरज खुदा है, चांद खुदा है, सांप खुदा है। हम मुसलमान समझते हैं कि सब कुछ खुदा का है, पेड़ खुदा का है, इंसान खुदा का है, सूरज खुदा का है, चांद खुदा का है, सांप खुदा का है। अहम फर्क हिंदू और मुसलमान में है। आम हिंदू कहते हैं सब कुछ खुदा है, हम मुसलमान कहते हैं सब कुछ खुदा का है।
नहीं, झूठ बोल रहा है।
No, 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 no. I'm
तो दोस्तों आज हम एक्सपोज करने वाले हैं zakir naik नाम के शख्स को। अभी आपने सुना इंट्रो वीडियो में उसने कहा कि हिंदू ये मानता है कि सारी चीज़ें खुदा हैं, सारी चीज़ें भगवान हैं, जबकि ऐसा नहीं है। हम भी ये मानते हैं कि सब कुछ भगवान का है। अगर हम गाय की पूजा कर रहे हैं, शाम को रिस्पेक्ट दे रहे हैं, अगर हम बंदरों को रिस्पेक्ट दे रहे हैं और इस सृष्टि के जितने भी चीज़ें हैं उनको रिस्पेक्ट कर रहे हैं, तो हम ये मानते हैं कि ये उस परमपिता परमेश्वर का ही अंश है। ठीक है, हम ये अंश समझते हैं और हम रिस्पेक्ट देते हैं, तो हम उनको हर्ट भी नहीं करते। तो कितना बड़ा झूठ ये बोलता है और इतनी पब्लिक को बेवकूफ़ बनाता है। अभी ये रेफरेंस पर रेफरेंस बताएगा, मैं वीडियो लगाऊंगा स्क्रीन पर। और ये एक्चुअली ये क्या कर रहा है कि जो हिंदुइज्म है और जो इस्लाम है उसके बीच में सिमिलरिटी या समानता की बात कर रहा है। अब इनकी जो किताब है उसमें तो उसे कोई रेफरेंस मिलते नहीं है, तो वो क्या करता है, क्योंकि इसने शायद किसी से पढ़ लिया है या किसी हमारे स्कॉलर ने इसको वो चीज़ें बता दी हैं, तो वो उन रेफरेंसेस को नोट कर करके हमें ही बेवकूफ़ बनाता है। इसका इनका जो मेन पर्पज़ होता है इन प्रीचर्स का कि ये चाहते हैं कि सारी दुनिया जो है वो मुसलमान बन जाए, जबकि हम सनातनी, हम हिंदू ऐसा नहीं सोचते हैं। हम ये सोचते हैं कि इक्कम सत्यम विप्रा बहुधा वदन्ते, हम ये सोचते हैं। लेकिन अभी कितनी चालाकी से हमारे धर्म ग्रंथों की जो बातें हैं उनको प्रीच करेगा और ये बताने की कोशिश करेगा कि देखो जी हम तो एक भगवान को मानने वाले लोग हैं, तो सबको मुसलमान हो जाना चाहिए। लेकिन मैं आज अपने इस वीडियो के माध्यम से आप हिंदुओं को, आप सेकुलरों को और जितने भी मुसलमान हैं उन सबको ये बताना चाहता हूं कि आपके zakir naik जितने रेफरेंसेस हमारी किताब से देते हैं उतने रेफरेंसेस कुरान से दे के दिखा दें। कुरान में इतने रेफरेंसेस नहीं होंगे जितने क्लैरिटी से हमारे धार्मिक ग्रंथों में, सनातनी धार्मिक ग्रंथों में वो चीज़ें लिखी हुई हैं। तो जहाँ पर ज़्यादा क्लैरिटी से चीज़ें लिखी हुई हैं वही चीज़ें माननी चाहिए, ना कि वहाँ पर आपको सहारा लेना पड़ रहा है हिंदू धर्म ग्रंथों का, आपको सहारा लेना पड़ रहा है वेदों का, भगवत गीता का, उपनिषदों का।
तो यहाँ पर zakir naik बड़ी चालाकी के साथ, क्योंकि ये इसका मकसद यही होता है कि सबको बस मुसलमान बनाना है, जबकि आप सबको पता है कि इस्लाम ने इस दुनिया को क्या दिया, कि इनके स्कॉलर कहाँ पर बैठे हुए हैं। वो अलकायदा में बैठे हुए हैं, लश्कर तोयबा में बैठे हुए हैं, हिजबुल मुजाहिदीन में बैठे हुए हैं, और दुनिया में जितनी सारी डिस्ट्रक्शंस हैं वो इन्होंने करी है। तो कहाँ कौन सा जो रास्ता है वो सही है आज हम जानेंगे, और ये रेफरेंसेस बताता जाएगा, क्योंकि जिस स्पीड से ये रेफरेंसेस बताता है बंदा उसमें ये पता ही नहीं चलता कि उस पर्टिकुलर बात का क्या कॉन्टेस्ट था। तो दोस्तों बिना कुछ देर के वीडियो लगाता हूं मैं स्क्रीन पर, और हम फटाफट से ये बीच बीच में बोलेगा, मैं रेफरेंस फटाफट दिखाता जाऊंगा और इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको नोट कराऊंगा। आप भी इस वीडियो को रिकॉर्ड करके रख सकते हो कहीं पर, किसी को दिखाना हो तो आपको इसमें काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो दोस्तों वीडियो लगाता हूं मैं स्क्रीन पर।
करेंगे हिंदू मजहब, हिंदू धर्म की किताबें क्या कहती है खुदा के बारे में। एक अहम किताब हिंदू मजहब की है उपनिषद। यह है उपनिषद। जब हम उपनिषद पढ़ते हैं, लिखा हुआ है छंदोग्य उपनिषद पाठ नंबर छह भाग नंबर दो श्लोका नंबर एक में एकम एवद्वितीयम। ये संस्कृत श्लोक है जिसके मानी है भगवान एक ही है, दूसरा नहीं है।
तो दोस्तों अभी इसने सबसे पहले जो शुरुआत करी कि वहां पर ये बता दिया गया कि भगवान जो है खुदा एक ही है, और ये भी बता दिया गया कि भैया वो सिर्फ अल्लाह ही। और अब उसको हिंदू किताबों से, हमारे जो उपनिषद हैं उनसे ये मैच करने की कोशिश। मैं आपको बताता हूँ छांदोग्य उपनिषद में क्या लिखा हुआ है, क्या वहां पर अल्लाह लिखा हुआ है, ये भी मैं आपको। तो दोस्तों ये छांदोग्य उपनिषद है, और जैसे कि उसने कहा है कि अध्याय नंबर छह खंड नंबर दो और मंत्र नंबर एक। तो आपके सामने ये नीचे ये मंत्रा है जिसको अभी कोट किया गया, और इसमें जो इसने बताया वो मैं आपको पढ़ के बता। तो जो वर्ड कोट किया दोस्तों, ये यहाँ पर यहाँ से कोट किया गया, ये जो बीच का है ना आशीदा एक वादित्यम, ठीक है, आसीदेक मा दित्यम, तो ये बीच वाला वर्ड एक उठा लिया, इसको पूरा नहीं पढ़ा। सदैव सौम्य देमग्र आसीदेक अमेव दित्यम तथैक, ठीक है, आहूर सदे वेद मग्र आसीदेक मेव दित्यम तस्माद सत सज्जायत। तो ये ये जो श्लोक है इसका यहाँ पर आगे मीनिंग लिखा हुआ है कि सत एवं सौम्य इदम अग्रे, इसके मीनिंग लिखे हुए हैं, और नेक्स्ट पेज में इसका जो आ, मतलब भावार्थ है वो भी आप देख सकते हो। यहाँ पर ये यहाँ से शुरू होता है कि हे प्रिय दर्शन, यह जगत अपनी उत्पत्ति से पहले अर्थात नाम स्वरूप धारण करने से पहले द्वितीय रहित एक सत ब्रह्म रूप ही निसंदेह, या कोई आचार्य कोई आचार्य कहते हैं कि पहले यह द्वितीयहीन, द्वितीयहीन होता है मतलब दो नहीं, एक असत ही था और उस ही असत के यह सत जगत उत्पन्न होता है। तो ये यहाँ पर जो बात की जा रही है वो इस सृष्टि की, इसके बनने की की जा रही है कि जो सृष्टि के बनने से, उत्पत्ति से पहले जो था वो ये जगत जो था वो एक था, ठीक है, उसकी उत्पत्ति से पहले। यहाँ पर इसको थोड़ा सा आप क्लियरली भी ले सकते हो, इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, जहां पर बड़ा ही क्लियरली नीचे जो भावार्थ है इसको आप पढ़ सकते हो। तो इसमें आपको और भी डिटेल में पता लगेगा कि हे सौम्य, यह नाम रूप रूपात्मक जगत, ये नाम रूपात्मक जगत जिसको हम ब्रह्मांड कहते हैं, जो इंद्रियों का विषय हो रहा है, यह अपनी उत्पत्ति से पहले एक सतरूप ही था। तो यहाँ पर तो बात की जा रही है सृष्टि से पहले की, और ये उसको कैसे न कैसे करके कुरान में जो वर्णित खुदा है उससे कैसे जोड़ रहा है, इसकी यहाँ पर ये चोरी पकड़ी जाए। तो आप खुद जब रेफरेंस से पढ़ोगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा। तो उसके आगे यहाँ पर यह भी बताया गया है कि मिट्टी और जो घड़ा है वो दो नहीं है। अद्वैत की जो थ्योरी जो होती है वो यहाँ पर दी गई है। आप इसको पढ़ सकते हो कि यहाँ पर एक एग्जाम्पल भी दिया हुआ है कि एक कुम्हार ने एक मिट्टी वहां से उठाई और उसके बाद वो उसको ले जा ले जाकर उसने उससे घड़े बनाए, और घड़े बनाने के बाद उसने ये कहा कि ये जो घड़े हैं ये वही मिट्टी है जो मैं पहले उठा के लाया। तो अद्वैत की जो फिलॉसफी है वो यहाँ पर इस छांदोग्य उपनिषद में एक्सप्लेन की गई। लेकिन लोगों को भ्रमित करने के लिए सिर्फ एक वर्ड उठा लेना, ठीक है, एक एक शब्द उठा लेना, ये तो लोगों को मूर्ख बनाने से बड़ी कोई और बात नहीं है। और जो लोग पढ़ते नहीं हैं उन लोगों तो आप यहाँ पर मैंने आपको बड़ा क्लियरली बताया कि छांदोग्य उपनिषद क्या कह रहा है, जबकि ये बंदा आपको क्या बता रहा है, ये अल्लाह और उन सब चीजें कर रहा है, लेकिन हमारी किताबों से नहीं लिखा। अब अगला रेफरेंस देख। तो दोस्तों अभी बड़े फास्ट तरीके से सारी ये चीज रेफरेंस रखेगा और मैं बीच में स्टॉप कर करके आपको बताऊं।
लिखा हुआ है श्वेताश्वतरोपनिषद पाठ नंबर 6 श्लोका नंबर 9 में, नाचस्य कसिज जनिता न चदिपा, जिसके मानी है उस भगवान, उस खुदा का कोई भी रब नहीं है, उस खुदा, उस भगवान का कोई भी वालदेन नहीं है, ना पिता है ना माता है, ना बाप है ना माँ है, कोई भी रखवाला नहीं है। लिखा हुआ है।
तो दोस्तों ये वही श्वेता श्वेतारा उपनिषद है, ठीक है, इसका षष्ठ मतलब उसने बोला चैप्टर नंबर छह और चैप्टर नंबर छह का मंत्र नंबर नौ, ये यहाँ पर ये नौ लिखा हुआ है ऊपर, यहाँ पर इस वाले पेज पे पढ़ सकते हो टू थर्टी फाइव पे। और जो श्लोक कोट किया गया वो लिखा गया है नचस्य नचस्य न कनिजा जनिता न, न चधिपा, ठीक है, तो ये वाला यहाँ पर कोट किया गया। और इसका जो हिंदी में भावार्थ है वो यहाँ पर लिखा हुआ है, देखो न तस्य कश्चित इत्यादि, इस प्रकार यत उसके तो उसके समान कोई है ना कोई अधिक, अतः उस देवादि देव, यहाँ पर लिखा हुआ है देवादि देव। तो यहाँ पर जो बात की जा रही थी, क्योंकि मैंने जो पिछला कॉन्टेस्ट भी पढ़ा, इसका पिछला मंत्र पढ़ा, वहां पर देवादि देव की बात की जा रही है। और देवादि देव कौन है? देवादि देव शिव है। तो यहाँ पर शिव की बात की जा रही है। इस तो श्वेता सत्रोपनिषद में जो बात की जा रही है वो उस परम ब्रह्म की की जा रही है कि परिशिव, ये देखो ऊपर लिखा हो ना, परिशिव स्वरूप पर ब्रह्मा परमात्मा की विलक्षणता बार बार निरूपित की जा रही है इत्यादि। इस प्रकार अतः ना तो उसके कोई समान है और ना ही कोई अधिक, अतः उसे उस देवादि देव का कोई अन्य पति रक्षक नहीं है, उसका कोई इष्टा नियामक भी नहीं। इस प्रकार ब्रही के अनुपाप अनुपामक चिन्ह घूम धूम होता है, उस प्रकार की का अनुमापक कोई विशिष्ट चिन्ह भी नहीं है, उसका अनुमान करना भी संभव नहीं है। अनुमान प्रमाण से परमशिव का स्वरूप निश्चित नहीं किया जा सकता। जीवात्मा कारण इंद्रिय स्वामियों का अधिपति होता है। जीवात्मा कारण इंद्रिय स्वामियों का अधिपति होता है। परमात्मा उस जीवात्मा का भी अधिपति और उसका कारण है। परम शिव ही सबका कारण है। इसमें शब्द स्वरूप श्रुति ही प्रमाण है। शब्द स्वरूप श्रुति ही उसका प्रमाण है और श्रुति शास्त्र हमारे वेद है। तो यहाँ पर तो शिव की बात की जा रही है और मैं आपको पिछले मंत्रों में भी बताऊंगा। ये जो आठ नंबर, थोड़ा पीछे चलते हैं हम, तो ये छठो छठे अध्याय का आठ है और उसमें इस संस्कृत के मंत्र में आपको शिव बता देता हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये लगता है कि यार ये तो मतलब वो बात नहीं की जा रही है। तो यहाँ पर जो बात की जा रही है वो शिव की बात की जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पर को थोड़ा और क्लियर पता चल जाए कि यहाँ जो बात की जा रही है वो शिव की बात आ रही है, परम शिव, ये नीचे भी लिखा, अर्थात परम शिव यद्यपि अशरीरी व्यापक दोष रहित तथापि वह माया शरीर का आश्रय लेकर संसार चक्र में भ्रमण करता है। तो <laughs> देखो, किसी चीज को चेरी पिकिंग करके जो है लोग ये बताते हैं, तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि वो माया शरीर का आश्रय लेकर संसार में भ्रमण करता है। तो अब जो हिंदू शिव की पूजा क्यों कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, उस उस रूप बोला कि उसको रूप में नहीं बांध सकते हैं, लेकिन जो ये माया शरीर लेकर आश्रय लेकर संसार चक्र में भ्रमण कर रहा है वो भी वही शिव है। यहाँ पर ये चीज लिखी हुई। अब इसमें कोई आ जाए डिबेट करने के लिए तो हम तैयार बैठे हैं। हमारी किताबों से हमारे ही श्लोकों को उठाकर और उसको तोड़ मरोड़ के बता देना तो बहुत आसान है। तो मैंने कहा कि आपको यहाँ पर जो है वो यहाँ पर बात की जा रही है सदा शिव, उस परम तत्व से पूरी दुनिया बनी। और सब क्या बता रहे हैं, तो इसका मतलब तो ये है कि जितने भी लोग हैं जो मुसलमान हैं उनको सनातन धर्म, हिंदू धर्म की तरफ आ जाना चाहिए, वेदों की तरफ लौट।
रखवाला नहीं है, लिखा हुआ है श्वेताश्वतर उपनिषद में पाठ नंबर चार में श्लोक नंबर उन्नीस में, न तस्य प्रतिमा अस्ति, उस भगवान, उस खुदा की कोई भी प्रतिमा नहीं है।
वो शिव की बात हो रही है। अगला रेफरेंस चार उन्नीस।
प्रतिमा की मानी अक्स, स्टैच्यू, स्कल्पचर, फोटोग्राफ, पेंटिंग, ये सब प्रतिमा की मानी है। उस भगवान, उस खुदा का कोई भी प्रतिमा नहीं है। ना कोई तस्वीर है, ना कोई स्कल्पचर है, ना कोई स्टैच्यू है, ना कोई बुत है, ना कोई पेंटिंग है। लिखा।
तो दोस्तों मैं फिर से श्वेता सतरोपा उपनिषद में आ गया हूं और इसमें चतुर अध्याय है और इसमें जो मंत्र नंबर है उन्नीस, तो आप ये देख सकते हो यहाँ पर सबसे ऊपर जो लेफ्ट साइड में पेज है सबसे ऊपर ही लिखा हुआ है, जिसमें संस्कृत में ये मंत्र लिखा हुआ है और जो सेकंड लाइन है वो आप देख सकते हो, न तस्य प्रतिमा अस्ति यस्य नाम महादयश, ठीक है, यस्य नाम महादयश। तो इसका नीचे जो भावार्थ है वो मैं आपको पढ़ के बताता हूँ कि इससे अधिक और क्या कहा जा सकता है कि परम शिव के समान महाप्रकाश स्वरूप अन्य कोई वस्तु नहीं। परम शिव की बात की जा रही, ठीक है, और ये उसको किस तरह से अल्लाह से जोड़ के देख रहा। तो यहाँ पर परम शिव की बात की जा रही है, तो हमें परम शिव जो है उन्हीं की स्तुति करनी चाहिए। तो यहाँ पर नैनन मूर्धमा इत्यादि कोई भी जीव उस परम शिव स्वरूप परमात्मा को ऊपर की ओर ग्रहण करने में समर्थ नहीं हुआ। परिजग्रत भत क्रिया पद का यही अर्थ है। उसी प्रकार अगल बगल तिरछी दिशा में भी कोई भी उसे नहीं पकड़ सका। उसी प्रकार कोई भी बीच में भी उसे आज तक नहीं नहीं प्राप्त कर सका। इस प्रकार सर्वव्यापक अंतरहित उस परम शिव का ऊपर नीचे अगल बगल मध्य भाग कहीं भी अस्तित्व न होने से उसे प्राप्त नहीं किया जा सकता। अतः अंतरहित पर पर शिव को कोई जान नहीं सकता। और मैंने आपको श्वेता उपनिषद, श्वेतारोप उपनिषद में पहले भी बताया था कि उसमें यह भी लिखा था, अर्थात परम शिव यद्यपि अशीश्री व्यापक दे दोष रोहित दोष रहित है, अशरीरी व्यापक मतलब उसका शरीर नहीं है, तथापि वह माया शरीर, वह माया शरीर का आश्रय लेकर संसार चक्र में भ्रमण करता है। मतलब ये तो लिखा हुआ है कि उसकी कोई प्रतिमा नहीं है, लेकिन वो माया शरीर का जो आश्रय लेकर भी संसार में भ्रमण करता है, तो यानी कि वो अंश रूप में इस सृष्टि में आता है, लेकिन उसका अपना कोई शरीर नहीं है। जैसे हम मनुष्य हैं तो वो हमारे मनुष्य के रूप में आ जाएगा, लेकिन मनुष्य रूप में आने से ये नहीं साबित हो जाता है कि उस उस परम शिव का भी मनुष्य शरीर है। अब मैं आपको इसी चार उन्नीस है, इसका चार अठारह में आपको दिखाऊंगा, जहां पर शिव शब्द भी लिखा हुआ है। ये देखिए, ये चतुर अध्याय का चार अठारह है, यहाँ पर लेफ्ट साइड में सबसे ऊपर आप देख सकते हो। और जो इस मंत्र की जो सेकंड वाली लाइन है वो आप पढ़िए जरा, नर्य सत्र चाशना शिवा एवं केवलम, वह शिव है। तो नीचे भी इसका लिखा हुआ है कि जिस इस प्रकार अग्रिम मंत्र में समस्त जगत आदि काल में सत्ता के प्रतिपादन से समस्त जगत के कारण स्वरूप परमेश्वर की सनातन शाश्वत निर्विकार सत्ता का प्रतिपादन किया जा रहा है। जिस सम, जिस समय उस प्रकार का अवर्ण अवर्णीय तम अंधकार ही फैला हुआ था, सूर्य चंद्र नक्षत्र तारकाएं सभी उसी परम शिव के सूक्ष्म रूप से विलीन हो गए थे। तो यहाँ पर सृष्टि के निर्माण की बात की जा रही है कि सब तरफ अंधकार फैला हुआ था और सूर्य चंद्र ग्रह नक्षत्र तारकाएं सभी उसी परम शिव के सूक्ष्म रूप से विलीन हो गए थे। उसमें सूक्ष्म मतलब सूक्ष्म रूप में विलीन हो गए थे उस शिव। उसके पश्चात ही उनकी सृष्टि हुई थी। अतः उस समय सर्वत्र तम ही सर्वत्र फैला हुआ था। यही प्रलय की अवस्था होती है। उस समय सर्वत्र अंधकार व्याप्त होने के कारण ना तो दिन था ना ही रात पर, ना तो दिन रात कब होता है? दिन रात तो तब होगा ना जब एक तरफ सन होगा एक तरफ अर्थ होगी और वो धरती जब घूमेगी तो दिन रात होगा। तो जब ये सूर्य चंद्र कुछ भी नहीं थे, नक्षत्र नहीं थे, तारे नहीं थे, तो यहाँ पर ना अंधेरा था ना रात थी ना दिन, और अंधकार व्याप्त, पूरा अंधकार। तो वो बात यहाँ पर की जा रही है। तो कंटेस्ट को पढ़कर देखना चाहिए यहाँ पर बात किस चीज की जा रही है, उसे कैसे अल्लाह से मिला के। और मैंने बाइबल भी पढ़ी है, बाइबल में भी लिखा कि पहले धरती बना दी फिर सूरज बना दिया। हमारे जो शास्त्र है उनमें ये नहीं लिखा हुआ है कि धरती पहले बन गई सूरज बन गया। बोले सूर्य चंद्र नक्षत्र ये सब नहीं थे। और यहाँ पर कोई धरती की बात ही नहीं की जा रही, यहाँ पर की बात की जा रही है कि सृष्टि बनने से, जैसे बिग बैंग थ्योरी ये कहती है कि सृष्टि बनने से पहले वो एक सूक्ष्म कण था और वहां से वो सारी चीजें निकली हुई, तो उसकी यहाँ पर बात की जा रही है। तो उस परम शिव परम शिव तत्व की बात। और यहाँ पर यह भी मैंने आपको बताया था फिर से मैं बता बना बता देना चाहता हूँ, श्वेता स्वतरो उपनिषद में यहाँ पर जो ये वर्ड लिखे हुए हैं इनको आप ध्यान से लिखिए। अर्थात परम शिव यद्यपि अशरीरी व्यापक देह दोष रहित है, दोष रहित है, उसके अंदर दोष नहीं है, और वो जो है जब उसका शरीर नहीं है वो दोष रहित, वो अपनी पूजा करने के लिए किसी को नहीं, ठीक है, तथापि वो माया शरीर का आश्रय लेकर संसार चक्र में भ्रमण करता है। तो ये इन श्लोकों का भावार्थ है। और हमारे ये जो zakir naik साहब हैं ये क्या कहते हैं। तो दोस्तों अभी भगवत गीता पे ये कोट करेगा तो मैं वो भी देख लेते हैं भगवत गीता में क्या बोला है।
जो सबसे ज्यादा पढ़ी जाने वाली किताब है। भगवत गीता में भगवान का तसव्वुर है, पार्ट नंबर सात में श्लोका नंबर बीस में, all those whose intelligence has been stolen by material desires they worship demigods. जो पैसे के पीछे भागता है वो गलत खुदाओं की पूजा करता है। और कुछ तर्जुमा भगवत गीता में लिखा हुआ है कि जो आदमी पैसे के पीछे भागता है वो बुत परस्ती करता है।
तो दोस्तों ये भगवत गीता का चैप्टर नंबर सात वर्स नंबर ट्वेंटी है, जहां पर आप इसका हिंदी भावार्थ में पढ़ पढ़ते तो ऊपर संस्कृत भी लिखी हुई है कि वे मनुष्य जिनकी बुद्धि भौतिक कामनाओं द्वारा भ्रमित हो गई है। भौतिक कामनाएं कौन सी होती हैं? इस संसार में आप रह रहे हो, आपकी इच्छाएं हैं कि मेरे को अच्छी जॉब मिल जाए, मेरे को अच्छी नौकरी मिल जाए, मेरे को घर मिल जाए, मेरे को गाड़ी मिल जाए, ये आपकी भौतिक इच्छाएं हैं। जो आध्यात्मिक लोग हैं वो इच्छाएं नहीं करते। तो यहाँ पर यह समझाने की चेष्टा की गई है कि आप ऐसा नहीं है कि आप बहुत सारे लोग कहते हैं कि हमें इच्छा क्यों करें, क्योंकि तो भौतिक संसार में रह रहे हैं ना, तो हमारी भी इच्छा है। जैसे अब कोई बंदा है, कोई कुछ काम कर रहा है तो उसकी एक इच्छा होगी। तो यहाँ पर उनको बताने के लिए लिखा गया कि जिनकी बुद्धि भौतिक कामनाओं द्वारा भ्रमित हो गई है वे देवताओं की शरण में जाते हैं। यहाँ पर यह नहीं लिखा हुआ कि गलत खुदाओं की पूजा कर, ये गलत खुदाओं की बात यहाँ पर कोई साबित कर दे मेरे को कि यहाँ पर यह लिखा हुआ कि गलत खुदाओं की बात कर, देवताओं की बात की जाए। और देवता और ब्रह्म में मैंने आपको बताया कि फर्क है। देवता जो है उनकी लाइफ होती है, देवताओं की जो जैसे कि ब्रह्मा एक देवता है, जल देव, अग्निदेव, वायु देव, ये सब देवता हैं, तो इनकी भी एक लाइफ होती है। पानी अपना स्वरूप चेंज करता है लेकिन उसकी भी एक लाइफ, तो उनको हम देवता कहते हैं। तो जो लोग अपनी भौतिक कामनाओं की इच्छा करते हैं तो वो देवताओं की शरण में जाते हैं, अपनी अपनी प्रवृत्ति के अनुसार वे देवताओं की पूजा करते हैं, अपनी अपनी प्रवृत्ति के अनुसार। अब यहाँ पर जो सनातन धर्म है इसलिए हम अलग अलग देवताओं की पूजा करते हैं, क्योंकि हम अपनी अपनी प्रवृत्ति और अपनी जो हमारी इच्छा है उनके अनुसार हम उन देवताओं की पूजा करते हैं। और इन देवताओं को संतुष्ट करने के लिए वे धार्मिक कर्मकांडों में संलग्न रहते। तो उन देवताओं के लिए हम धार्मिक कर्मकांडों में संलग्न रहते हैं। यहाँ पर यह लिखा हुआ है, ये नहीं लिखा हुआ है कि गलत खुदाओं की पूजा करते हैं। ये जो इस्लामिक दिमाग है ना, उसका माइंड में जो घुसी हुई है चीजें, वो ये मानता है कि अल्लाह के अलावा बाकी कोई चीजें पूजने लायक ही नहीं है, क्योंकि उनके माइंड में, उनके दिमाग में ये भर दिया गया है कि सिर्फ अल्लाह ही परमेश्वर है और अल्लाह के अलावा जो भी है वो दूसरे खुदा है, वो गलत खुदा है। देखो कितना चालाकी से ये बंदे ने, मैं इस चीज को एक्सपोज बहुत दिनों से करना चाह रहा था, तो मेरे को आज ये मैं एक एक चीज का बताऊंगा।
अब जब भी आप भगवत गीता का सात बीस आपको कोई बताए तो सात बीस के आगे भी पढ़ना शुरू करो। मैं आपको अगले भी बताता हूं कि आगे क्या लिखा। तो सात बीस के बाद आप इसको सात इक्कीस तक खींचो, ठीक है। नीचे तो बहुत कमेंट्री बहुत डिटेल में है, मैं आपको इसका वही मेन पढ़ देता हूं। सात इक्कीस, सात इक्कीस में लिखा हुआ है कि भक्त श्रद्धा के साथ स्वर्ग के देवता के जिस रूप की पूजा करना चाहता है, मैं ऐसे भक्त की श्रद्धा को उसी रूप में स्थिर करता हूं। ये कौन कह रहा है? मैं कौन है? ये है वो परम शिव, परम तत्व, जो जिसकी बात की जाएगी न तस्य प्रतिमा अस्ति, उसकी बात यहाँ पर की गई है। तो क्या कहा गया है, ध्यान से पढ़ लीजिए क्या लिखा, ऊपर संस्कृत भी है। भक्त श्रद्धा के साथ स्वर्ग के देवता के जिस रूप की पूजा करना चाहता है, मैं ऐसे भक्त की श्रद्धा को उसी रूप में स्थिर करता हूं। भगवान कह रहे हैं कि आप उन देवताओं की जो पूजा कर रहे हो ना अपनी भौतिक इच्छाओं की पूर्ति के लिए, अपनी भौतिक इच्छाएं मतलब जैसे नौकरी मिल जाए, पैसा मिल जाए, गाड़ी मिल जाए, घर मिल जाए, तो वो जो आपकी इच्छा है उनको कौन पूरा करता है, कौन स्थिर करता है? कहता है मैं ही करता हूं, मैं भक्त की श्रद्धा को उसी रूप में स्थिर करता हूं। यहाँ पर यह नहीं कहा गया कि गलत खुदाओं की पूजा क्यों करते, ठीक है। हाँ, ये जरूर कहा गया है कि वो लोग अल्प बुद्धि वाले हैं ना, जो फिजिकल चीजों को अध्यात्म वाले ऊपर है, लेकिन जो इस, इस पूरा वर्ल्ड आप देख रहे हो, आज हम साइंटिस्ट हैं, कोई प्लेन बना रहे हैं, वो क्यों बना रहे हैं? इच्छाओं से। अब वो प्लेन नहीं बनेंगे फिर तो फिर तो वो गाड़ियां भी नहीं बनेंगी अगर आप उस उसकी इच्छा नहीं करो। लेकिन उस परम शिव को अगर जानना है तो फिर वहां से अगर आपको देखोगे तो उनको बोला गया है अल्प, ये लोग अल्प बुद्धि वाले। इससे ऊपर उठ के अगले अगले मंत्र में चलते, क्योंकि जब भी आपको कोई सात बीस बताए तो उसको सात इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस तक पूरा आप उसको पढ़ाओ। उसके बाद अगला देख सात बाईस, श्रद्धा युक्त होकर ऐसे भक्त विशेष देवता की पूजा करते हैं और अपनी वांछित वस्तुएं प्राप्त करते हैं, किंतु वास्तव में ये सब लाभ मेरे द्वारा ही प्रदान किए जाते। कौन कह रहा है? परम शिव, परम ब्रह्म। ब्रह्मा नहीं, फिर मैं बता रहा हूँ ब्रह्मा मत समझ लेना इनको, पर ब्रह्म, परम शिव, वो भगवान, वो सृष्टि को बनाने वाला जिसका कोई रूप आकार नहीं है, लेकिन फिर भी वह माया रूपी शरीर लेकर इस धरती पर आते हैं, जिनको हम शिव कहते हैं। आज हम शिवलिंग बनाते हैं तो वो शिवलिंग किसका प्रतीक है? वो परम शिव का ही प्रतीक है। लिंग मतलब चिन्ह, ठीक है। तो उस परम शिव का ही, एक बार कहते हैं ब्रह्मा जी को सृष्टि को नापने का मतलब शिवलिंग को नापने का काम दिया गया, तो वो पचास हजार साल तक नापते ही चले गए, लेकिन उसे नाप नहीं पाए। तो वो जो नापने वाली प्रक्रिया थी वो क्या शिवलिंग को नाप, शिवलिंग क्या था? वो पूरी गैलेक्सी थी। आज भी अगर गैलेक्सी के एक छोर से लाइट निकल दूसरे छोर तक एक लाख प्रकाश वर्ष लग जाता। तो हमारे जो पुराणों में जो कहानियों के रूप में वो चीजें लिखी हुई हैं वो कहीं ना कहीं साइंटिफिक हैं। तो मैं हिंदुओं को भी ये कहता हूं कि आप पुराणों को नकार सकते हो क्योंकि उसमें कुछ कहानियां आपको लग रही हैं यार इनको हम डिफेंड नहीं कर सकते, लेकिन उसको आप साइंटिफिक रूप में समझो। किसी ने मिलावट भी करी होगी तो मिलावट आइडेंटिफाई की जा सकती है, पर आप तो पूरा नकार ही दे रहे हो। अगर आपके सर में जुएं पड़ जाएं तो आप गंजे थोड़ी हो जाते हो। तो वही है। अब आपको सात तेईस भी बता, क्योंकि इसको पूरा कॉन्टेस्ट में आप पढ़ोगे तो सारी चीजें आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएंगी कि यहाँ पर ऐसा गलत खुदाओं वाली कोई बात नहीं लिखी है, जो अभी जाकिर नालायक तभी हम इसको बोलते हैं क्योंकि ये नालायक है। अगला देखते हैं, किंतु ऐसे अल्प ज्ञानी लोगों को प्राप्त होने वाले फल भी नश्वर ही होते हैं।
ठीक है। जो आप भौतिक इच्छाओं की पूर्ति करने के लिए उन देवताओं की शरण में जाते हैं तो वो जो फल है वो भी भगवान ही देते हैं, लेकिन जो फल है वो नश्वर है। आपने घर गाड़ी ली, घर ली, क्या ये खत्म नहीं हो जाएंगे? इवन आपने अपनी अच्छी सेहत की कामना की, लेकिन ये सेहत एक दिन इंसान तो इंसान भी खत्म हो जाता है, तो वो नश्वर चीजें हैं। ये यहाँ पर समझाने की कोशिश गई। जो लोग देवताओं की पूजा करते हैं वे देवलोक को जाते हैं, और देवताओं के लोग भी होते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि देवताओं की जो लाइफ होती है वो लिमिटेड होती है, भगवान नहीं है, वो परम ब्रह्म नहीं है। लेकिन ये नहीं कहा गया है कि उनकी पूजा मत करो। जल को, अग्नि को, वायु को, जैसे कि ये कह रहा था बिगनिंग में कि हिंदू हिंदू बोलते हैं ये ही पेड़ ही भगवान है। हम ये नहीं बोलते पेड़ ही भगवान है, हम कहते हैं ये परम भगवान परम तत्व का ही पार्ट, हम उसका पार्ट समझते, हम उसे अलग नहीं समझते। हम इसीलिए जीवों को रिस्पेक्ट देते हैं कि ये जीव भी परम तत्व नहीं बनाए हैं, तो उनको रिस्पेक्ट, उनको मत हर्ट करो, उनको मत खाओ, है ना। तो तुम तो उस परम, तुम वहां से कोट कर रहे हो लेकिन उस चीज को मान नहीं रहे हो, खुद मान नहीं रहे हो भैया। तो वे देवलोक को जाते हैं, जबकि मेरे भक्त मेरे लोक को प्राप्त होते हैं। जो आध्यात्मिक लोग हैं वो उस परम लोक को जाते हैं। इसको खींच दो आगे तक, सात बीस तक, सात तेईस, चौबीस, पच्चीस तक अगर आप जाओगे आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि चेरी पिकिंग करने वाला बंदा क्या कर रहा है, ठीक है। अब इसका नेक्स्ट मैंने सात चौबीस भी आप देख लो। सात चौबीस में लिखा है कि बुद्धिहीन मनुष्य सोचते हैं कि मैं परमेश्वर पहले निरंकार था। जो बुद्धिहीन लोग हैं वो समझते हैं कि मैं पहले निरंकार था और अब मैंने यह साकार व्यक्तित्व धारण किया है। वे मेरे इस अविनाशी और सत्व सर्वोत्तम दिव्य स्वरूप की प्रकृति को नहीं जान पाते। तो जो लोग बुद्धिहीन, तो बुद्धिहीन होना कोई गलत बात थोड़ी है। जिसको ज्ञान नहीं है वो भी बुद्धिहीन है। हो सकता है आज के टाइम पे मैं कुछ पढ़ रहा हूं तो हो सकता है मुझे भी कुछ चीजें पता नहीं है, सारा ज्ञान तो किसी को नहीं होता ना। तो हम बुद्धिहीन ही तो है, बुद्धिहीन होना गलत नहीं है, बुद्धिहीन होना गलत नहीं है, लेकिन आपको ज्ञान प्राप्त करने के लिए अग्रसर रहना है। वहां पर वही चीज कही है कि वो सोचते हैं मैं पहले निरंकार था, अब मैं साकार व्यक्तित्व में आ गया हूं, लेकिन वो जो साकार व्यक्तित्व है वो एक्चुअली माया रूपी शरीर है, ये वो कहना चाह रहे हैं। तो यहाँ पर तो हमारे ईश्वर कह रहे हैं कि अगर मैं शरीर धारण कर, करके आ जाऊं तो वो मेरा माया रूपी शरीर है और वे मेरे इस अविनाशी सर्वोत्तम दिव्य रूप की प्रकृति को नहीं जान पाते। इतना ज्ञान छुपा हुआ किताब लोग पते नहीं है। और वो बंदा इस्लाम की तरफ लोगों को आकर्षित कि भैया हमारे में तो देखो बुत परस्ती नहीं होती। हाँ, ये जरूर बोला गया है कि ये जो आप कर रहे हो ये देवता है, इस पे जो आपको फल मिलेंगे वो लिमिटेड मिलेंगे, वो नश्वर होंगे, उनको नष्ट किया जा सकता है उन फलों को। जो आपको, जैसे आपने किसी देवता को बोला कि मेरे को भगवान मेरे को गाड़ी मिल जाए, आपने मेहनत करी, कर्म किया, कर्म करना भी जरूरी है ना, कर्म किया आपको गाड़ी मिल गई, लेकिन वो जो गाड़ी है, वो जो घर है, वो जो आपको भौतिक, वो लिमिटेड है, वो नश्वर है, वो खत्म हो जाएंगी, चिर चिरस्थायी नहीं है। हमारे में अध्यात्म में चिरस्थायी आनंद की बात की जाएगी। अध्यात्म से ऊपर उठकर आप जन्म मरण से भी मुक्ति पा सकते हो, वहां स्वर्ग वो जन्नत वाला कोई कंसेप्ट हमारे में है नहीं। अगला पढ़ते हैं सात पच्चीस, मैं सभी के लिए प्रकट नहीं हूं क्योंकि सब मेरी अंतरंग शक्ति योग माया द्वारा अवांछित रहते हैं, इसीलिए मूर्ख और अज्ञानी लोग यह नहीं जानते कि मैं अजन्मा एवं विनाशी हूं। तो यहाँ पर कहा गया है उस परम ब्रह्म की कि मैं अजन्मा और अविनाशी हूँ, ना तो मेरा जन्म होता है नहीं मेरा मरण। देवता जो जैसे ऑपरेटर, क्रिएटर, ऑपरेटर है, ये देवता है। अब इसमें आप इंद्र को बोलते हैं, इंद्र को भी देवता कहा गया, जो अंदर की ऊर्जा होती है वो भी देवता, देवलोक उनका है। देवलोक जो है वो नीचे परब्रह्म जो है वो है। और हमारे वेदों में ये लिखा हुआ है, शास्त्रों में लिखा हुआ है, 64 डायमेंशन होते हैं। हम जो रहते हैं वो three D, three D world में रहते हैं, थर्ड थ्री डायमेंशन वर्ल्ड। तो यहाँ ऐसा है कि वहां पर बहुत सारे आयाम। तो आज के इस Video में देखो दोस्तों, मैंने zakir naik का झूठ जो है वो बेनकाब किया है, क्योंकि यहाँ पर ये हिंदुओं को बरगलाता है और न तस्य प्रतिमा अस्ति है ना, इन चीजों को लेकर लोगों को भ्रमित करता है। मैंने आपको बता दिया कि किसकी बात की गई है, उस परम शिव परम तत्व की बात कोई पर। आज की Video में दोस्तों इतना, और हम इनको एक्सपोज, इन लोगों को एक्सपोज करते रहेंगे। जो अगर देखो एक्सपोज तो हो गया, लेकिन अब ये जो बातें करी, मैं तो एक चीज कहता कहना चाहता हूँ, जितने भी लोग ये रिलीजन को फॉलो करते हैं, क्योंकि हमारा रिलीजन नहीं है, सनातन रिलीजन नहीं है, hinduism कोई रिलीजन नहीं है, वो धर्म, धर्म में धृति क्षमा दमो रस्ते सोचम इंद्रिय निर्ग्रहम धी विद्या सत्यम मृदु लक्षणम, ये धर्म धर्म के लक्षण है। इन धर्म के लक्षणों को जो भी फॉलो कर रहा है, चाहे वो नास्तिक है, आप जो कर रहे हो वहां पर वो डिस्ट्रक्शन कर रहे हो, आप ये बोल रहे हो ये बहुत है अल्लाह, अल्लाह ही, इसको अल्लाह ही बोलो, ये इसको परम शिव बोल बोल। और मूर्तियां बनाकर पूजा करना गलत नहीं है, लेकिन ये जरूर बोला गया है कि वो लोग अल्प बुद्धि हैं। तो अल्प बुद्धि वाला जो बंदा होगा, क्या आपको परेशान करोगे? उसको अगर इस चीज में आनंद आ रहा है, वो उसकी अपनी इच्छा है, वो अपन, अपना देगा। हमारे में ये सारी चीजें कही गई। अब अ, दोस्तों इतना मतलब सारी बात थी, काफी लंबा Video हो गया। उम्मीद करता हूँ पसंद आया होगा। अगर Video पसंद आया तो लाइक।